सर्किट को पहले देखेंगे इसमें क्या फॉल्ट है। तो दोस्तों इसका जो रेजिस्टेंस है ये आप देख सकते हैं, ये पूरा जल चुका है, ठीक है। तो रेजिस्टेंस जल चुका है और इस थोड़ा गंद भी आ रहा है। तो दोस्तों इसको हम लोग क्या करेंगे, पहले आप देख सकते हैं इसका रेजिस्टेंस का जो कलर है, ये रेजिस्टेंस का जो कलर है ये किस तरह का हो गया है। तो इसका मतलब रेजिस्टेंस ख़राब हो गया है। तो हम लोग इसको पहले नहीं निकालेंगे, रेजिस्टेंस को बाहर नहीं निकालेंगे। हम यहाँ पर चेक करेंगे, यहाँ पर इस जगह पर चेक करेंगे कि एलईडी ग्लो कर रहा है कि नहीं, क्योंकि रेजिस्टेंस तो ख़राब हो चुका है। तो चलिए इसको टेस्ट करते हैं और देख सकते हैं एलईडी ग्लो कर रहा है। इसका मतलब तो ये देखिए इसका जो काम है, अभी इसका जो कैपेसिटर है ये भी फूल चुका है। तो दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम है वो है आपका आईसी प्रॉब्लम, ठीक है। इसका जो आईसी ख़राब है, इसको देखिए मैं अभी टेस्ट करूँगा फिर से सीरीज में, तो मेरा सीरीज लैंप जलेगा। इसका मतलब ये फ्यूज रजिस्टर भी के का ख़राब था और ये आईसी को ख़राब कर दिया है। ये देखिए मेरा सीरीज लैंप जल रहा है। तो इसको ओके करने के लिए दोस्तों आपको पीएफ लगाना पड़ेगा। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ हर एक वीडियो में कि पीएफ देखिए इस तरह का पीएफ लगाइएगा यहाँ पर, और आईसी को नी, नीचे वाला जो चार ले, ये इसमें तीन लेग है, इस तीनों लेग को शॉर्ट कर दीजिएगा। इसमें चाहे इसमें किसी एक लेग में बनाइएगा तो आपका एलईडी ओके हो जाएगा, ठीक है। और एमपीसीबी को ये जो फ्यूज है इसको आपको शॉर्ट कर देना है। तो इस तरह से इसको सॉल्यूशन है, आप चाहे कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। Thank you for watch Hari technical.